पूर्वा मुख्य मंत्री स्वर्गे वीर बदर्सियं की समरीती में कॉंग्रेस पार्टी कार्यालिये में कलेंडर जारी किया गया वीर बदर्सियं की तस्वीर वाले 2022 के कलेंडर के सहरे अब कॉंग्रेस पार्टी 2022 के विधान सबाचुनावों में जीत की फिराक में नजर आ रही है मंडी की सांसत प्रतिबासियं ने इस कलेंडर को जारी किया प्रतिबासिया ने कहा कि परधान मंत्री नरेंदर मोदी के मंडी दोरे से हिमाचल परदेश को बड़ी उमीदे थी लेकिन हिमाचल के पीएम मोदी के दोरे से हिमाचल के हाथ निराशा ही लगी है इसलिए 2022 में कॉंग्रेस पार्टी ही परदेश में सरकार बनाएगी चारो उप्चुनावों में भाजपा की हार से ये तै हो चुका है कि परदेश की जनता जैराम सरकार से दुखी है महेंगाई बेरोजकारी वो भाजपा की जनवी रोधी नीतियों से जनता परिशान हो चुकी है 27 तारीक को माने परदान मंतरी जी हिमाचल आये थे और बड़ा भारी उनके स्वागत के लिए पूरा हिमाचल से कितने लोग गए ये सुनने के लिए कि हिमाचल परदेश में ने रिंदर मोदी जी का आगमन हो रहा है तो न जाने हमको क्या तोफ़े मिलेंगे क्या गिफ्ट मिलेंगे और हिमाचल परदेश को क्या कुछ दे कर ने जाएंगे परंतो आपने सब ने देखा कि उन्होंने ऐसी कोई भी घोशना नहीं की हालांकि वो अपनी कुलवी भाषा बोलकर मंडियाली भाषा बोलकर ये लोगों को दर्शाना चाहते थी कि मैं हिमाचल से कितना जुड़ा वाँ हमें खुशी होती है अगर वो कुछ हिमाचल परदेश को दे कर जाते बहुत सी कठनाईयां अभी भी हमारे सामने हैं और पर कि इन्होंने ये आज एक कैलेंडर यहां जो लॉंच किया है ये एक नए साल की मौकर पर हम लोगों को देंगे हमारे कांग्रेस वर्कर को देंगे और लोगों को हर साल इसका इंतजार रहता था कि राजा साब का घर कैलेंडर हमारे आए और हम घर घर में इस कैलेंडर को ल गर में मतलब हरे क्या अमोमन घर में आपको उनकी तस्वीर उनकी पुराने कैलेंडर आज भी मिलेंगे वो आज हमारे बीच में नहीं है परन्तु कुल्दीब जी ने इसको जारी रखा इस कारेकरम को और एक जो कैलेंडर की शुरुआत की है मैं समझती हूँ यह बहुत ही सराहनिया काम किया है मैं इनको बढ़ाई देती हूँ और मुझे बिश्वास है कि लोग इसको पाकर खुश होंगे क्योंके वो भी अपने घर को इस कैलेंडर को लगा कर अपना घर से जाएंगे जिस गंग से कल वाक्या पेश आया कि यक आ यक जो बाहर से लोग आये थे हिमाचल गूमने आये थे और इतना ज़्यादा पैसा करके अपने परिवार के साथ आये थे उन्हें कहा गया कि एक दम जो है आप रिज मैदान खाली कर दो मुझे इस पात की हरानी है कि अगर कोई इंटेलिजेंस इंपुड था तो इसकी जो है दिन को जानकारी दी जाननी चाहिए थी कि लोगों को वहाँ आने नहीं दिया जाता लेकिन आप अचानक से इस तरह से करते हो तो I think it is failure of the government और इससे हिमाचल की जो है छवी खराब हुई है जो बाहर से लोग क्योंकि हमारा टूरिस्ट राजय है बाहरी संके में बाहर से लोग आते हैं तो मुझे लगता है कि इससे हमारी जो छवी है प्रदेश की निश्चित तोर पे उसको नुक्सान हुआ है कर दो मुझे लोगता है